नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ जायसवाल सर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। सभी मित्रों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों बात करेंगे आज की क्लास में sanskrit pedagogy के पार्ट नंबर 15 की बात करेंगे। प्रत्येक पार्ट में 15 बेहतरीन लाजवाब क्वेश्चन होते हैं जो आपके अभी तक एग्जाम में पूछे गए प्रश्न हैं, और यह प्रश्न आपको देखिए एक्सपीरियंस दे के जाते हैं कि अभी तक किस प्रकार के किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और ये जो 500 क्वेश्चन की आपकी सीरीज चला रहे हैं जो अभी तक आपके एग्जाम में प्रीवियस ईयर में पूछे गए आपके संस्कृत शिक्षा शास्त्र के महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और इसके पिछले पार्ट देखना चाहते हैं, अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल पे तो एक बार सब्सक्राइब कर लेंगे। आपका अपना परिवार है, अवर फैमिली है, शिक्षकों का परिवार है दोस्तों, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, आइए देखते हैं प्रश्न क्या पूछा जा रहा है। प्रश्न यह है कि अंगल भाषायाः लैटिन ग्रीक संस्कृति विभिन्न भाषाभ्य शब्दाय गृहीताय स्वीकृताय च अंगल भाषाय एत वैशिष्ट्यम कथते। अर्थात दोस्तों जो अंगल भाषा, लैटिन, ग्रीक, संस्कृत जो विभिन्न भाषा है, विभिन्न भाषाओं के शब्द जो है, ठीक है, ग्रहिताम स्वीकार, क्या है, कौन कौन स्वीकार करता है? अंगल भाषा। आपकी लैटिन भाषा भी, ग्रीक और संस्कृत की जो भी विभिन्न भाषाएं हैं आपकी अंगल भाषा जो है स्वीकार करती है। तो ये जो अंगल भाषा है एत वैशिष्ट्यम कथते, ये जो विशेषता है कि दूसरी भाषा को स्वीकार करना, इसको हम क्या बोल सकते हैं? शब्द रचना बोल सकते हैं, रूप रचना बोल सकते हैं, ग्रहणशीलता बोल सकते हैं, या भाषणम बोल सकते हैं। तो क्या बोल सकते हैं भैया अंगल भाषा को, जो सभी भाषाओं की मान्यता प्रदान करती है, सभी भाषाओं की देखिए विशेषता प्रदान करती है, तो आपकी क्या कहलाएगी दोस्तों? ये कहलाएगी, राइट ऑप्शन हो जाएगा ग्रहणशीलता, ठीक है, ये सभी भाषाओं को ग्रहण करती है। तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, उम्मीद है आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक अवश्य कर दिया होगा। दूसरा प्रश्न है, बाला नाम ध्यान अवधि लब्धि वर्तते अतः शिक्षक है। दोस्तों बाला नाम ध्यान अवधि यानी बालकों को ध्यान के अवधि करते समय जो है शिक्षक क्या करते हैं? जब बालक ध्यान अवधि यानी जब बालक ध्यान करते हैं उस समय जो है शिक्षक जो है प्रत्येक कालांश अंत्य समय विराम दद्यात यानी प्रत्येक काल के अंत समय विराम देने को बोलते हैं, या विषयस्य विस्तृत वर्णन ध्यानम द्यात या विषय को विस्तृत वर्ण पे ध्यान देते हैं। सावधानतया अभाव अभाव करणात् वृत्तेरे, सावधान पूर्वक जो है जो आपके अभाव करना थे उन पर ध्यान देते हैं। या आपके छात्राणाम कृत्य क्रियाकलाप मूल का नाम कारणाम नियोजनम कुर्यात, या आपके छात्रों के जो क्रियाकलाप है उसका मूल्यांकन करने का नियोजन नियोजन करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों बा, बाला नाम ध्यान अवधि यानी बालकों को ध्यान के समय जो है शिक्षक का कार्य क्या होता है, शिक्षक क्या करते हैं? आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, शिक्षक बंधु है, तो आप शिक्षक क्या करते हैं? अतः शिक्षक छात्राणाम कृते क्रियाकलाप मूल्यांकन कार्याणाम नियोजनम कुर्यात। क्या करते हैं छात्रों के जो, ठीक है, कृत्य यानी करना, जो क्रियाकलाप का मूल्यांकन कार्य मूल्यांकन जो कार्य होता है उसका नियोजन करना। डी ऑप्शन सही हो जाएगा।
तीसरा प्रश्न, ये समस्त दोस्तों आपके टीटी एग्जाम में पूछे गए प्रश्न है, शिक्षक भर्ती में प्राइमरी लेवल में पूछे गए प्रश्नों का यह कलेक्शन है जो बहुत ही मदद करेगा, हेल्पफुल। और इसके बाद हम आपके प्रैक्टिस सेट चलाएंगे और सभी क्लासेस चल रही हैं, एक बार प्लेलिस्ट जरूर चेक कीजिएगा वीडियो देखने के बाद। चलिए अगला प्रश्न है, अध्यापकीय विद्यार्थी नाम ध्यानम आकर्षितुम शारीरिक भा-, शारीरिक अभिगमानाम वाचिक भंगिमा नाम चा प्रयोगम करोति एतत् कौशलम नाम। अर्थात दोस्तों अध्यापक का जो है विद्यार्थी में ध्यान आकर्षित करने के लिए शारीरिक भंगिमा नाम, वाचिक भंगिमा नाम का प्रयोग करते हैं। तो ये जो कौशल का क्या नाम होगा? आप सभी लोग अध्यापक हैं, जब आप ये बताइए आपकी नियुक्त होगी, आप अध्यापक बनेंगे और विद्यार्थियों को ध्यान को आकर्षित करने के लिए शारीरिक भंगिमा यानी शारीरिक क्रिया करते हैं, बोलने में भी अपना प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो ये जो प्रयोग करना ये कौन से कौशल का नाम कहलाएगा? निर्देशन कौशल, प्रस्तुति परिचय, उद्दीपन भिन्नता या पुनर्बलन कहलाएगा। सभी लोग कमेंट करेंगे पुनर्बलम कौन सा है आपका कौशल कहलाएगा, सभी लोग कमेंट करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। राइट ऑप्शन आ चुका है कि क्या जाएगा, निर्देशन कौशल। क्या हो जाएगा, यह निर्देशन कौशल कहलाया जाएगा, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि श्रेया उत्तर लेखन समय भूतकाले काव्यानाम लेखने तथा समर्था न दर्शते इति शिक्षकेण परिलक्षितं किंतु शिक्षकस्य सन्निधौ सहपाठिनां, सहपाठिना नाम वा सहयोगेन, सहयोगेन सा भूतकालिक प्रयोगं कर्तुं शक्नोति एतन्मार्गदर्शनम् अस्ति, कौन सा हो जाएगा? देखिए श्रेया, श्रेया एक लड़की है जो उत्तर लेखन समय यानी उत्तर लिखते समय भूतकालिक काव्य नाम यानी कि जो भूतकालिक सभी लोग जानते हैं, भूतकाल यानी कि पिछला समय, वाक्य नाम लेखन तथा समर्था ना दर्शते, वह समर्थता नहीं दर्शा पा रही है। तो ये इति शिक्षकेण परिलक्षितम, ये जो शिक्षक परिलक्षित है किंतु शिक्षकस्य सन्निधौ सहपाठिना नाम वा सहयोगेन सा भूतकालिक प्रयोगम कर्तुम शक्नोति, ठीक है। तो शिक्षक क्या करती हैं, शिक्षक, शिक्षक करती हैं कि सहपाठिनाम साथ में, सहपाठिना मतलब साथ में पढ़ना, व सहयोग, उसको क्या है, श्रेया को सहयोग करती हैं, सा भूतकालिक प्रयोगम करती सहयोग, उसको बोलती हैं कि भूतकालिक का प्रयोग करने का, ठीक है, मदद करती हैं। तो ए-, एतन मार्गदर्शनम, ये शिक्षिका का जो मार्गदर्शन है अस्ति, यानी कि जो देखिए ये बात है कि लेखन समय में जो भूतकालिक काव्य में एक लड़की है, बालिका जो गलती करती है, उस गलती को क्या करती है शिक्षक या शिक्षिका क्या करती है, मार्गदर्शन करते हैं। तो ये जो मार्गदर्शन करना है गलती में, वह क्या कहलाएगा, समस्या समाधान, परामर्श कहलाएगा, प्रतिसूचना कहलाएगा या प्रारंभिक सहयोग कहला जाएगा। सभी लोग कमेंट करेंगे। कोई अध्यापक अध्यापिका बालिका की मदद करता है लिखने, उत्तर लिखते समय भूतकालिक काव्य नाम में, तो वह जो मार्गदर्शन कहलाएगा वह क्या कहलाएगा, समस्या समाधान। क्योंकि बालक में क्या है, समर्था ना दसते, वह समर्थवान नहीं है बालिका, इसलिए जो ये मार्गदर्शन है यह समस्या समाधान का मार्गदर्शन कहलाएगा। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अब देखते हैं अगला प्रश्न प्यारा सा है, पांचवा प्रश्न देख ले क्या पूछा जा रहा है कि भाषा या अधिगमने वृद्धि भवेत्। देखिए भाषा के अधिगमन में वृद्धि कैसे किया जा सकता है, ठीक है। यदि अध्यापकः छात्रेभ्यः कंठस्थीकरणार्थम एकं वाक्यं ददाति अनन्तरं कक्षायां तेभ्यः पुनरावृत्त्यर्थं कथयति, यानी अध्यापक जो है छात्र में कंठस्थ करने के लिए यानी याद करने के लिए एक वाक्य ददाति यानी एक वाक्य दें और उसमें अनंतरम कक्षायां तेभ्यः और अनंतरम कक्षायां तेभ्यः पुनरावृत्तम कथयति, और कक्षा में क्या है अनंत यानी कि बार बार कई बार उसको कक्षा में अभ्यास करना, पुनरावृत्ति करने के लिए कहना, ठीक है। ये आपका भाषा अधिगम की वृद्धि होगी, इससे भाषा अधिगम की वृद्धि होगी। यह आपका शिक्षकेण प्रभूतम शिक्षण सामग्र्याः प्रयोगम कृते, या आपके शिक्षकेण प्रभूतम शिक्षण सामग्रिया यानी शिक्षकेण का जो भी आपके शिक्षण सामग्री होती उनका प्रयोग करने के लिए करना जिससे भाषा अधिगम में वृद्धि हो। या छात्राणाम प्रगति ज्ञातुम शिक्षक साप्ताहिक परीक्षण कृते, या छात्रों के प्रगति के ज्ञात करने के लिए शिक्षक जो है साप्ताहिक परीक्षा ले जिससे भाषा अधिगम की वृद्धि हो। या आपका डी दिया गया है कि कक्षायां शिक्षकाः वास्तविक जीवनस्य स्थिति निर्माण कुर्वन्ति यस्मिन् छात्राः परस्परं भाव विनिमय कुर्वन्ति, अर्थात कक्षा में शिक्षक जो है वास्तविक जीवन की स्थिति का निर्माण करें कुर्वन्ति और छात्रों में परस्पर भाव विनिमय कुर्वन्ति। तो कौन सा हो जाएगा, सभी लोग कमेंट करेंगे। अगर दोस्तों भाषा या अधिगम वृद्धि, अगर बच्चों या बालक में भाषा अधिगम में वृद्धि करना हो तो आप लोग क्या करेंगे, आप भावी शिक्षक शिक्षिका होने के नाते क्या करेंगे, सभी लोग कमेंट करेंगे। राइट ऑप्शन हो जाएगा। आपको क्या करना है, कक्षायाम शिक्षिका वास्तविक जीवन स्थिति का निर्माण करना है और छात्रों में परस्पर भाव विनिमय का, ठीक है, भाव विनिमय में कुर्वन्ति, भाव विनिमय करना है, ठीक है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा, भाव विनिमय का निर्माण करना करना ये सारी चीजें हो जाएंगी। अगला प्रश्न है, ऊर्जा संरक्षण विषयम अधिकृत्य समूहेषु सूचनात्मक चित्र निर्माण कार्यम एकैः शिक्षकः छात्रां नियोजितवान् एकस्मिन् समूहे अमित नाम कश्चित् दृष्टिहीन है अपि चित्र निर्माण कार्ये संलग्न है तस्य सहभागिता भवेत्। अब ध्यानपूर्वक देखिए, देखिए ऊर्जा संरक्षण का एक विषय है, ठीक है, सूचनात्मक चित्र निर्माण कार्य में एक शिक्षक छात्र नाम नियोजित वनवान। देखिए ऊर्जा संरक्षण के विषय में अधिगत समूह है, अधिगत श्रम हेतु मतलब अधिकता में सूचनात्मक चित्र निर्माण कार्य जो है एक शिक्षक जो है छात्रों को नियोजित करने के लिए एक समूह को, एकस्मिन समूह अधि क्या दिया यहाँ पे समूहेषु यानी समूह को देते हैं। तो नियोजित एकस्मिन समूह, एक समूह में अमित नामा, अमित नाम का एक बालक है, बालिक, ठीक है, विद्यार्थी है, नाम कश्चित दृष्टिहीन है, वह उसको दिखाई नहीं देता है, ध्यान दीजिएगा उसको दिखाई नहीं देता है, अपि चित्र निर्माण कार्य संलग्न है। अब वह चित्र निर्माण कार्य का संलग्न कैसे करेगा, या आपको उसको साथ में शामिल कर रहे हैं समूह में, उसको दिखाई नहीं देता फिर भी उस अमित को दृष्टिहीन बालक को चित्र निर्माण के कार्य में शामिल कर रहे हैं, तो तत्सहभागिता भवेत्, ये समूह की सहभागिता जो है क्या कहलाएगी, ये सभी सहभागिता जो है प्रचार वाक्य नाम शीर्ष शीर्षकाणां च लेखन द्वारा कहलाएगा, या वृत्त पत्रेभ्यः पत्रिकाभ्यश्च अंशाभ प्रतिकृत्य कहलाएगा, या विचाराणाम आदान प्रदान कहलाएगा, या चित्रांकन द्वारा कहलाएगा। तो तस्य सहभागिता भवेत्, तस्य सहभागिता भवेत् क्या हो जाएगा, ये सब सब सहभागिता जो है विचाराणाम आदान प्रदान यानी विचारों का आदान प्रदान के लिए हो जाएगा। ठीक है, आई होप आप लोग समझ पाए होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न। चतुर्थ कक्षा या छात्रा हनी वदति, चतुर्थ कक्षा की छात्रा हनी जो है वदत यानी बोलती है कि अहम पाठन कार्य सिद्धम अस्मि, अहम पाठन कार्य सिद्धम अस्ति, मैं अपना जो पाठन कार्य है वह पूर्ण कर चुकी हूँ। ठीक है, परंतु संस्कृत भाषा या संभाषणे तथा न एतत् मूल्यांकनम अस्ति, परंतु संस्कृत भाषा के बोलने में इनका जो मूल्यांकन है नहीं है। एतत् मूल्यांकनम अस्ति, क्या दिया एतत् ना, ठीक है, क्या दिया संभाषणे तथा न एतत् मूल्यांकन अस्ति, अधिगमने होगा, अधिगमस्य होगा, अधिगमार्थम होगा या अधिगम रूप हो जाएगा। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, अधिगमस्य हो जाएगा। परंतु संस्कृत भाषा संभाषणे यानी संस्कृत भाषा बोलने का अधिगमन जो है मूल्यांकन इसमें नहीं हो रहा है। ठीक है, अहम पाठन कार्य सिद्धम अस्ति, देखिए पाठन कार्य में सिद्धम अस्ति, पाठन कार्य तो वह कंप्लीट कर लेती है, पूरा कर लेती है चतुर्थ कक्षा की जो छात्र है, लेकिन इसमें जो है भाषण कार्य का है मूल्यांकन नहीं हो रहा है। क्या है, भाषण का मूल्यांकन बिल्कुल नहीं हो रहा है, भाषण के अधिगमनस्य का मूल्यांकन नहीं हो रहा है। अगला प्रश्न है कि कोमल शिशवः लेखिना नाम पुरतः पृष्ठतः उपरितः अधः वा चालनेम आनंदम अनुभवन्ति एवं प्राथमिक लेखनम वर्तते। अर्थात कोमल शिशु है, कोमल एक शिशु है जो लिखता है पुरतः, लेखिना नाम पुरतः पृष्ठतः उपरितः, यानी कि लिखती है और पृष्ठ पर क्या है देखते होंगे जब ज़्यादा अगर बल से लिख रहे हैं पुरतः पृष्ठतः लिखते हैं तो क्या है दूसरी तरफ उप, क्या है उपट आता है पन्ने में जब देखेंगे। ठीक है, तो अधः वह चालनेन आनंदम भवति, ये जब क्रिया है वह जो कोमल शिशु है वह क्या है ये चालनेन यानी कि जो ये क्रिया कर रहा है तो ये आनंद की अनुभूति कर रहा है। तो एवं प्राथमिक लेखनम वर्ते, तो इसमें प्राथमिक लेखन जो है पहले क्या होगा, चित्रांकनम हो जाएगा, परंपरागत लेखनम हो जाएगा, आविष्कार लेखनम हो जाएगा या घर्षण कार्यम हो जाएगा। तो कोई भी बालक है भैया ये बताइए परितः, देखिए पुरतः पृष्ठतम, पृष्ठ को क्या है वहाँ पे कुछ क्रियाएं लाइन खींच रहा है ऐसे कुछ भी मतलब चित्र ऐसे लाइन खींच रहा है, चल, मतलब ये सोचिए कलम चला रहा है। ठीक है, जब आपके पृष्ठ में वह कलम चला रहा है वो पृष्ठ में अगले तरफ क्या है उपट आता है, वो है उभर आता है, तो ये जो प्राथमिक लेखन कहलाएगा वह घर्षण कार्य कहलाया जाएगा। प्राथमिक लेखन क्या हो जाएगा, घर्षण कार्य हो जाएगा, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि शिक्षा अधिकार अधिनियम सुनिश्चित करोति यदि प्रत्येक शिशु, देखिए शिक्षा अधिकार जो अधिनियम है वह क्या सुनिश्चित करती है कि प्रत्येक शिशु जो है हिंदी माध्यमेन अध्ययन करोति, यानी हिंदी माध्यम से अध्ययन करेगा, या अष्टम कक्षा पर्यंत मातृभाषा अध्ययन करोति, यानी अष्टम कक्षा नहीं आठवीं कक्षा तक के क्या है मातृभाषा में अध्ययन करेगा, अष्टम कक्षा पर्यंत आंग्ल भाषा माध्यमेन अध्ययन करोति, आठवीं तक की कक्षा में आंग्ल भाषा के आंग्ल भाषा के माध्यम से अध्ययन करेगा, या अष्टम कक्षा पर्यंत राजस्व भाषा अध्ययनम करोति, या आठवीं कक्षा तक में राज्य की भाषा के अनुसार अध्ययन करेगा या राज्य की भाषा से। तो शिक्षा अधिकार अधिनियम जो है वह क्या सुनिश्चित करती है कि प्रत्येक शिशु दोस्तों क्या है, आठवीं कक्षा तक अष्ट कक्षायाम पर्यंत मातृभाषा अपनी वह मातृभाषा में अध्ययन करेगा। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। भाषा अवगमने परीक्षणे चा पत्रकार है, भाषा अवगमन में परीक्षण और पत्रधार जो है इदम निर्देशित, क्या निर्देशित करते हैं? पोर्टफोलियो की बात कर रहे हैं। जो भाषा अवगमन में परीक्षण और आपके पत्रधार होते हैं वह क्या निर्देशित करते हैं? मौखिक परीक्षा, विद्यार्थी नाम, अवगमन अभिवृद्धि सूचकम कार्य संग्रहण निश्चित काले, प्रति अवधु शिक्षकेन कृतः विद्यार्थी स्वभाव लेख है, या आपके काल काले लेखन परीक्षा। तो भाषा अवगमने परीक्षणे चा पत्रधार इतम निर्देशित, यानी पोर्टफोलियो क्या निर्देशित करता है? तो पोर्टफोलियो यह है कि विद्यार्थी नाम अवगमन अभिवृद्धि सूचकम कार्य संग्रहण निश्चित काले। ठीक है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। पांच प्रश्न और है, देख लेते हैं, ध्यानपूर्वक देखिएगा। उम्मीद है आप लोगों ने आप लोगों ने लाइक करके जरूर सपोर्ट कर रहे हैं दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। वीडियो को अंत तक देखें, हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होता है। कक्षायाम उच्च स्वरणेन वाचन समये एकैः छात्रः एकत्र उच्चारणगत त्रुटि करोति ततः शिक्षक है। आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, शिक्षक बंधु, ये बताइए कि कक्षा में उच्च स्वर के द्वारा कोई एक बालक है जो उच्च स्वर में कक्षा में वाचन करता है, यानी पढ़ता है या बोलता है, तो छात्र एकत्र उच्चारण गत त्रुटि करोति। छात्र क्या है, एक उच्चारण गति में त्रुटि करता है, तब आप शिक्षक होने के नाते क्या करेंगे? तत्र शिक्षक है, यानी आपके कक्षा में उच्च स्वर के द्वारा कोई बच्चा पाठ को पढ़ रहा है, वाचन कर रहा है, बोल रहा है, तो छात्र जो है एक, एक उसमें क्या उच्चारण में त्रुटि भी कर रहा है, तब आप शिक्षक होने के नाते क्या करेंगे? कक्षायाम उच्चैः वाचनार्थम कदापि अवसरम न ददाति, उसको कक्षा में उच्चैः वाचन यानी कि ऊंची बोलने में उसको अवसर नहीं देंगे, कदापि अवसर नहीं देंगे यानी कभी अवसर नहीं देंगे। तम अप विसतु इति उक्त्वा अपरम छात्रम वक्तुम प्रेरयति, तब उप, उप विषय इति उसको करके छात्र को क्या है प्रेरित करेंगे, बता के कि आप यहाँ गलती कर रहे हैं, गलती में सुधार कीजिए, उसको प्रेरित करेंगे, ठीक है, उसकी सहायता करेंगे। या आपका अशुद्ध उच्चारणार्थम भर्तयति, या अशुद्ध उच्चारण करने के लिए उसको बोलेंगे कि अशुद्ध उच्चारण आप कर रहे हैं, ठीक है, उसको डांटेंगे। दृष्टा दृष्टांत नाम उपस्थापन द्वारा शुद्ध उच्चारण भवति, या दृष्ट के यानी देखते हुए उसको उप, उपस्थान द्वारा उसको क्या करेंगे, शुद्ध उच्चारण करने के लिए बोलेंगे। तो क्या करेंगे, कोई बच्चा अगर उस गलती कर रहा है बोलने में, उच्चारण त्रुटि कर रहा है, तो आपको करना क्या है, क्या करना है, दृष्टांता नाम उपस्थापन द्वारा शुद्ध उच्चारण वदति, देखते हुए उसको क्या बोलेंगे, शुद्ध उच्चारण करने के लिए बोलेंगे। डी ऑप्शन सही हो जाएगा।
वृक्षारोपणम इति विषयम अधिकृत चतुर्थ कक्षायाः संस्कृत विषयस्य छात्राणां पठितुं शिक्षकस्य कृते अधोलिखितेषु कतमः मार्गः सर्वोत्तम स्यात्। देखिए सभी ये हिंदी शिक्षा शास्त्र का पूरा सेम टू सेम सिलेबस है, केवल भाषा आपका बदला गया है, सेम टू सेम। अगर हिंदी PEDAGOGY का आपने पढ़ा है, ठीक है, आपको थोड़ा अनुवाद, थोड़ी चीज़ें समझनी आनी चाहिए, प्रैक्टिस जितना ज़्यादा करेंगे उतना अच्छा होगा। तो वृक्षारोपणम इति विषय, वृक्षारोपण का एक विषय है, अधिकृत चतुर्थ कक्षा है, अधिकतर उसमें चतुर्थ कक्षा के बच्चे हैं। और संस्कृत विषय छात्राणाम पठितुम शिक्षकस्य, संस्कृत विषय के छात्र उसको पढ़ते हैं। और शिक्षकस्य कृते अधोलिखित कतमः मार्ग सर्वोत्तम स्यात्, तो शिक्षक जो है कि कौन सा इनमें से कत, ए, मार्ग जो है सर्वोत्तम होगा। शिक्षकस्य कृते अधोलिखित, अधो इनमें से कतमः मार्ग सर्वोत्तम स्यात्, कौन सा मार्गम सर्वोत्तम होगा। ए एत द्विविषय सूचना नाम संग्रहम कर्तुम छात्राणाम प्रति, यानी कि विषय में दो विषय, एत द्विविषय मतलब दो विषय सूचना का संग्रहण करने में छात्रों को प्रेरित कर रहे हैं कि विभिन्न चित्रैः सहबोधना पत्रम उपयोग, विभिन्न चित्रों में सहबोधन पत्र का, ठीक है, उपयोग कर रहे हैं। या कि कक्षायाम स्व अनुभव द्वारा एतस्मिन् विषये विचारवोशम कर्तुम छात्राम नियोजयति, यानी कि कक्षा में स्व अनुभव द्वारा, यानी कि स्वयं के अनुभव द्वारा जो है विशेष विचार है उनको छात्रों में नियोजित कर रहे हैं। और वृक्षारोपण अभियान इति विषय परि एक परिच्छेदम लिखितुम गृहकार्यं ददातु, या वृक्षारोपण अभियान में एक विषय पर उनके क्या है लेख ले, लेख लिखने के लिए गृह कार्य देते हैं। तो क्या करेंगे दोस्तों, एक विषय है और आप एक शिक्षक होने के नाते आपका सर्वोत्तम, ठीक है, मार्ग क्या होगा, क्या बोलेंगे आप, तो आपको क्या बोलना है, एत द्विविषय सूचना नाम संग्रह कर्तुम छात्राणाम प्रति, ये जो दो विषयों का सूचना है वो क्या करेंगे, छात्रों में प्रेरित करना चाहिए। संग्रह, सूचना के लिए संग्रहण यानी इकट्ठा करने के लिए छात्रों में प्रेरित करना, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। एकस्मात् पाठ्यम स्यात् सूचनाम आदाय तस्य शाब्दिक, शाब्दिक स्तराय ऊर्ध्वं व्याकरण, व्याख्याकरणम कथते। अर्थात दोस्तों एकस्मात् पाठ, पाठ्यन सात, एक पाठ में जो है पाठ के अंश में सूचनाम आदाय तस्य, सूचना को आदान प्रदान करना, सूचना को आदान यानी कि सूचना को बोलना, आगे बढ़ाना, तस्य शाब्दिक स्तरस्य ऊर्ध्वं व्याख्याकरणम कथते। तो अब इस शाब्दिक अर्थ की जो व्याख्या करते हैं उसको क्या बोला गया, निष्कर्ष बोलेंगे, पूर्वानुमान बोलेंगे, तुलना बोलेंगे, सिंहावलोकन। तो सिंहावलोकन वहाँ बोला जाता है जहाँ जल्दी जल्दी पढ़ा जाता है, ठीक है, जल्दी जल्दी उच्च स्वर में बोला जाता है, जल्दी पढ़ा जाए, ठीक है। तो सिंह यानी कि सिंह शब्द क्या होता है, चलायमान होता है, स्पीड की बात करेंगे, अधिक तेज। तो यहाँ पे ऐसी कोई बात तो हो नहीं रही है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एकस्मात् पाठ्यम सात सूचनाम आदाय तस्य शाब्दिक स्तर ऊर्ध्वं व्याख्याकरणम कथते, क्या बोलेंगे, निष्कर्ष बोलेंगे। ये ऑप्शन सही हो जाएगा।
मातृभाषायाः पृथक कस्यचित् अन्य भाषायाः अधिगमः नाम बहुभाषिकता इत्येत अस्ति। अर्थात दोस्तों मातृभाषा पृथक कस्यचित्, मातृभाषा जो पृथक यानी अलग से कस्यचित अन्य भाषा या अधिगम, इनमें से कौन सी अन्य भाषा जो है का नाम जो है या अन्य भाषा अधिगम का नाम बहुभाषिकता इत्येत अस्ति। क्या कहलाएगा? पद्धति रूपेण, सिद्धांत रूपेण, अवरोध रूपेण या संसाधन रूपेण। तो सभी लोग जानते हैं मातृभाषा में के पृथक में कस्यचित यानी अन्य भाषा अगर अधिगम के नाम में बहुभाषिकता में आ रहा है तो हमारा क्या कहलाएगा? संसाधन रूपेण कहलाएगा। ठीक है, आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, ये मॉक क्वेश्चन है, ये देख लेते हैं आपका क्या यहाँ पे आंसर होता है। ये मॉक क्वेश्चन है, देखते हैं किनका किनका आंसर आ रहा है मॉक क्वेश्चन में आप सभी का। ठीक है, रचनात्मक मूल्यांकनम कृते, देखिए रचनात्मक मूल्यांकन जो है किया जाता है सतत मूल्यांकन रूप में, सत्रांत रूप में, सत्रादौ में या एकस्य पाठस या पाठन समय में किया जाता है। सभी लोग कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे, आपका कमेंट स्वरमान है। देखते हैं आपका कितना मेरे भाई बहन शिक्षक बंध कितना कमेंट आता है, भरपूर कमेंट कीजिए। ठीक है, कमेंट बॉक्स फुल कर दीजिए, बेफिक्र कमेंट कीजिए और तैयारी बेहतरीन लाजवाब कीजिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे सिलेक्शन शुरू पर है। सभी क्लासेज आपके एग्जाम आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग चल रही, तो आज ही हमारे चैनल इस परिवार को, अपने परिवार को जरूर सदस्यता हासिल करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। और बीच बीच में दोस्तों सर्च करके यूट्यूब में आप क्या है विजिट भी करते रहें, जिससे आपकी क्लासेज नोटिफिकेशन हो सकता है सभी तक नहीं पहुँच पाता है कुछ इशू के कारण, टेक्निकल इशू के कारण, तो आप बीच बीच जाके यहाँ पे क्या विजिट कर सकते हैं। तो धन्यवाद सभी का, जय हिंद, वंदे।